दस बजे रतिया के बाद ट्रेन में जनता कैसे चलता है? ट्रेन चल रहा है यार, ये ट्रेन चल रहा है, कैसे इसका माइक हिल गया? उसी कोनो को दोष दीजिए क्योंकि नरेंद्र मोदी जी जो है ना हमारे समाज के सबसे बड़े विरोधी है।
मोदी जी के हाथ में मुंह चल जाता है।
वो बिहारियों को देखना नहीं चाहते हैं, वो सिर्फ बिहारियों को राम के नाम पे बांटना चाहते हैं।
अपने में राम के नाम पे
अरे महतो तू बोलबे हमरा सामने, हम यादव जी हियो, अरे राजपूत हियो, चिन्हे हमरा सामने मुंह में जूता कौन देबो, ए भैया हम दलित हियो, दलित हम तो ये कहना कि जो सरकार ये कहे कि तीन घंटा में तुमको दिल्ली पहुंचा देगा, भैया मत बैठिए उस ट्रेन पे, तोरा दिल्ली नहीं पहुंचाएगा, तोरा ऊपरे पहुंचा देगा।
है कैसे मरबो
हाँ, और साढ़े ग्यारह बजे हमको फोन करता है रात को, और क्या कह रहा है कि भैया रात को मम्मी मेरी नौ बजे फोन की थी, अभी फोन कर रहा है तो फोन नहीं उठा रही है।
हम्म हम्म हम्म। तो हम बोले क्या हुआ?
हाँ लो खा लो बउआ, लो खा लो, और खाते खाते में ट्रेन एक बार ऐसे ऐसे होलो पलट गेलो, जिंदगी खत्म हो गलो। नहीं है उनके लिए हम एक मिनट का मौन धारण पहले करेंगे।
अचानक से तूफान आता। हम्म। नमस्कार, आप देख रहे हैं Apna City News तक। दोस्तों, आज से तीन दिन पहले बिहार के बक्सर के रघुनाथपुर स्टेशन के पास एक बहुत ही बड़ा ट्रेन दुर्घटना हो जाता है, जिसमें कई यात्रियों की मौत हो जाती है और कम से कम बताया जा रहा है कि दो सौ से ज़्यादा यात्री घायल है। आखिर बार-बार हमारे देश में लगातार घटना क्यों हो रही है? क्योंकि इससे पहले बिहार, अ, उड़ीसा के बालासोर में भी ट्रेन हादसा हुआ था, जिसमें कई यात्रियों की मौत हुई थी। लेकिन एक बार फिर से बिहार में ट्रेन दुर्घटना देखने को मिली है, जहां पर जो भारत के प्रधानमंत्री है नरेंद्र मोदी, वो देखने तक नहीं आए। अभी मेरे साथ एक्टर समीर चौधरी चली जाने का प्रयास करेंगे कि आखिर हमारा समाज कहाँ जा रहा है और आम यात्रियों की कोई वैल्यू है कि नहीं है। सो बताइए।
देखिए, सबसे पहले तमाम दर्शक के नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। जो सरकार ये कह दे कि तीन घंटा में तोरा दिल्ली पहुंचा देबो, अरे साला वंदे भारत कोची खोल दिलकी है।
तीन घंटा में दिल्ली
हमरा कहना है कि हम तो यही कहना कि जो सरकार ये कहे कि तीन घंटा में तुमको दिल्ली पहुंचा देगा, भैया मत बैठिए उस ट्रेन पे, तोरा दिल्ली नहीं पहुंचाएगा, तोरा ऊपरे पहुंचा देगा। और ऊपरे पहुंचा देगा का मतलब कि जिस प्रकार उड़ीसा में जो घटना हुआ है, आप लोग देखे होंगे कि मोदी जी वहां गए तुम भैया भाइयों बहनों देखिए हम आ गए हैं तेरी माँ का।
ऊपर पहुंचा देगा। हम्म, हम्म, हम्म।
अरे भैया मतलब क्या बना रखे हैं आपको, बिहारियों से कुछ पर्सनली दुश्मनी है क्या? अगर आपको दुश्मनी है, लेकिन सबसे पहले मोदी जी आपको हम बता दें कि बिहारी ही आपका सबसे ज़्यादा समर्थक भी करता है। जो आप राम नाम के जो आप वोट बैंकिंग बनाते हैं ना, सबसे ज़्यादा हमारे हिंदू धर्म बिहार से बिलोंग करते हैं। बिहार में ज़्यादा यहाँ भक्ति सागर हवा, तो बिहार में तो तू अलू ना अभी तक, और ना अला तो भैया आधा तो वोट कट गल बा तोहर कि मोदी हो भैया खचरा।
मोदी को आ, आना चाहिए था ना।
अरे भैया आना चाहिए था, आपको यहाँ दर्द दिखाना चाहिए था आके। जो आप बोलते हैं ना वीडियो पे आके कि हम भी एगो यूट्यूबर हैं, जो आप किसके लिए कहते हैं, क्या कहते हैं, बहुत बड़का चालबाज आदमी हो भैया।
अच्छा, एक सवाल है मेरा आपसे, जिस प्रकार से मैंने जाके रिपोर्टिंग भी, ग्राउंड रिपोर्टिंग वहाँ पे किया है, वहाँ पर मैंने देखा है कि कम से कम वहाँ इक्कीस से चौबीस, इक्कीस से चौबीस बोगी मतलब पलटा हुआ था, मतलब जो पटरी से ट्रेन जो है ना उतर गया था और जिसमें आठ से दस बोगी पलट गया था।
दो तीन सौ आदमी मर गए,
आपको क्या लगता है कितने मौतें हुई होगी?
बहुत हो गलो भाई। हम कहे ना कि रात के नौ बजे एक लड़का हमको फ़ोन किया, बोला भैया मेरी म, अ, नहीं नौ बजे नहीं, हाँ साढ़े ग्यारह बजे हमको फ़ोन करता है रात को, और क्या कह रहा है कि भैया रात को मम्मी मेरी नौ बजे फ़ोन की थी, अभी फ़ोन कर रहा है तो फ़ोन नहीं उठा रही है।
हम्म, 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 हम्म,
तो हम बोले क्या हुआ? तो रघुनाथपुर में ऐसे ऐसे घटना हो गया भैया। हम बोले रघुनाथपुर कहाँ है? तो बक्सर के पास। पूरा रो रहा था। तो हम भी सोचे क्या हुआ भाई, रात के अंधेरे में फ़ोन करके रो रहा है।
हम्म।
तुरंत हम फिर फ़ोन लगाए, एक दो को पता किया तो बोला भैया बहुत बड़ा घटना हो गया, रघुनाथपुर में ट्रेन उलट गया। मेरा तो पूरा रुआ खड़ा हो गया मेरा। जब वो लड़का को फ़ोन किए, बोला भैया मम्मी मेरी नहीं रही भैया, बहुत रोने लगा। हम क्या बताओ भाई। तब जाके कल सुबह हम उसको, उसका दर्द मेरे दिल से छलका, क्योंकि माँ क्या होती है ना, जिसकी होती है उसी से पूछ लो भैया। और जो अनाथ हो ना, जकरा माँ के ममता ना मिले तो ना, ओकरा से पूछिए कि आखिर में माँ क्या है।
एक फैमिली है जो दिल्ली स्टेशन पर अपना सेल्फी खिंचाए, ठीक है, इसके बाद उसमें से माँ, माँ बाप और दो, अ, मतलब बेटा या बेटी जो भी थे, ठीक है, उसमें से दो कोई मर जाते हैं और दो कोई जिंदा बचते हैं। सोचिए कि उस माँ पिता पर क्या गुजर रहा होगा जो अपने पत्नी को, अपने बेटा को खो दिए।
सोचो भाई सोचो, मात्र दस बजे रात में सब खाना बांट के खा रहे थे उस समय, वो पति भी पत्नी भी और दोनों बुतरू भी। हाँ लो खा लो बउआ, लो खा लो। और खाते खाते में ट्रेन एक बार ऐसे ऐसे होलो, पलट गेलो, जिंदगी खत्म हो गलो।
अचानक से एक तूफान आता है।
अरे हम तो बोले ना कि ये सब एगो हम इससे अच्छा है कि भैया पहले जो लालू जी के पास जो ट्रेन था ना, जो उनके पास जो चैन था ट्रेन का, बढ़िया था।
हम्म,
गरीब रथ, गरीब रथ, गरीब रथ का हलो ना, तो लालू जी के समय में गरीब रथ में गरीबे चढ़ा हले, आज नाम के गरीब रथ हो गलो। ट्रेन के टिकट जाने कितना हो गलो। हम तो ये कहेंगे मोदी जी जो ये आप सुपर फास्ट के फेरा में लगे हुए हैं, जो सोच रहे हैं कि आदमी हियाँ खड़ेगा तुरंत में चल जाएगा कहूँ, वो कहूँ नहीं जाने वाला है। आप सबको अब बलगाने काम करें, सबको अब भीतर मिला दीजिए।
कुछ दिन पहले वंदे भारत ट्रेन का उद्घाटन हुआ था और ये भी खबर आ रही है कि अब बुलेट ट्रेन चलाने की तैयारी है। क्या लगता है आपको?
ओ ये सुपर फास्ट तो ऐसे फेंका जा रहा है। आप चाह रहे हैं कि बुलेट ट्रेन सारा चीर फाड़ देवे, गिरे रघुनाथपुर में और घटना होगा पटना जंक्शन पे। चाह रहे हैं कि एक आध गो ट्रेन ओकरा साथ आप लपटा जाए, यही ना चाह रहे हैं आप। काहे ऐसे कर रहे हैं? जब आप बुलेट ट्रेन बना दीजिएगा, जब आप बड़का बड़का आप ऐसे बना दीजिए तो प्लेन को रोक दीजिए ना। प्लेन को क्या कीजिए कि रोक दीजिए, आप प्लेन के जगह इसी में आप पंखी लगवा दीजिए, हाँ चलते चलते उड़ने लगेगा। तो ये सब एगो राजनीतिक है।
मतलब बिहार के जो मुख्यमंत्री, बिहार के जो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार है, वो भी तो नहीं गए देखने के लिए, नहीं गए वो।
बुरा लग रहा है हमको भाई आज तोरा कहला से, हाँ वो ऐसे ही जाके वो पैसा बांटते हथिन, ऐसे ही जाके वहाँ बोल दिए
वो बोले हैं वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में, बोले कि चार लाख का मुआवजा देंगे जिसकी मृत्यु हुई है।
भाई। तो समाज के जो आदमी हो वो मृत्यु होला के बाद उतना देवे ला कही था ना।
इन सोशल मीडिया पर खबर चली कि चार लोगों की मौत हुई, क्या कहना चाहेंगे?
सोशल मीडिया के तो भैया बातें खत्म हवा।
कौन का बोली तो ओकरा से समीर चौधरी के पता ना बा। बस यहाँ पे हम यही कहना चाहेंगे कि मोदी जी को एक बार आना चाहिए था। मोदी जी बिहारियों को ये दिखा दिए कि देख भाई हम मोदी जी ही हो और तू नहीं बिहारी है, तोरा हमरा में भैया छत्तीस के आंकड़ा हो। हाँ तू ही बिहारी ऐसा नहीं जो पकौड़ा बेची है। का भैया काहे मजाक बना रखे हैं बिहारियों को। उड़ीसा में घटना होता है तो आप चल जाते हैं, काहे भैया तो उड़ीसा के राज्य में नरेंद्र मोदी आए हैं, बिहार में भैया नरेंद्र मोदी आते भी नहीं है।
अच्छा, उस परिवार को क्या कहना चाहेंगे जिस परिवार ने अपने बाल बच्चे को, कोई पति कोई पत्नी को खो दिया, क्या कहना चाहेंगे?
बस कहना कुछ नहीं है, उनके लिए हम एक मिनट का मौन धारण पहले करेंगे।
हम्म।
देखिए, सबसे पहले कि जिसके यहाँ से परिवार अगर चला जाता है ना प्रकाश, तो वो जो दर्द होता है ना, बहुत बोला तो गया कि अब कुछ कहा नहीं जा सकता उनके बारे में। हाँ, अगर मदद की जरूरत है तो आप दम बोलिएगा, आपके घर में आके समीर चौधरी मदद करेगा, आपके लिए पानी भी भरेगा।
एक झटके में कितने परिवार अपने परिवार को खो दिया, एक झटके में, उसको पता भी नहीं था कि क्या होगा।
देख ले,
अच्छा,
अरे हम चल लेती हो, तोरा पता हो हम जाए वाला थे, लेकिन बाप रे बाप जैसे ही हमरा पता चलता है रात में कि ऐसे ऐसे दुर्घटना हुआ है, हम दिल्ली जा रहे थे सुबह होके, ये घटना कहिया हुआ है, के तारीख के?
हम्म, यही दो तीन दिन पहले।
हाँ, परसों चौथा परसों हुआ है शायद। उसके बिहान होके हमको दिल्ली जाना था। जैसे ही हमको रात में पता चला, हम सुबह सात बजे हम एकदम टिकट के कैंसिल मार लियो है, तो हमरा तीन चार सौ रुपये वो काट लेलको, ओकर बाद बचलो। तो पूछा भी हमारे दोस्त कि भाई आप ट्रेन से दिल्ली काहे नहीं जा रहे हो? हम बोले भैया हमरा ट्रेन पे भरोसा ना हो, ट्रेन देखा हो तो हमरा यमराज लौको हो।
ट्रेन पे भरोसा नहीं आप? हम्म,
हाँ, हम सोचे हो कि ट्रेन पे बैठबो तो यमराज हमरा मार के ले जेतो, तो ट्रेन से भैया अब हमरा प्लेन से जाएंगे, प्लेन से जाएंगे।
तो फिर कैसे जाइएगा? ट्रेन से नहीं जाइएगा, प्लेन से जाइएगा। प्लेन का टिकट बहुत ज़्यादा है।
अरे भैया मेरे, अगर दम है तो प्लेन से जाइए, नहीं तो बस से जाइए, अरे तो काहे ला जाइएगा, मत जाइए।
आम
ट्रेन से जाइएगा तो घर परिवार रोते रह जाएगा। देख नहीं रहे हैं तमाम बिहार वासियों को हम हाथ सुपर फास्ट हो, इन सब के नाम पे आप लोग को बलगाया जा रहा है, इन सब पे आप लोग मत बैठिए। अब बैठिए तो उस ट्रेन पे बैठिए जिसकी गति अपने अंदर हो। जो आप दस बजे रातिया के बाद ट्रेन में जनता कैसे चलता है, भाई ट्रेन चल रहा है यार, ये ट्रेन चल रहा है, कैसे इसका माइक हिल गया, उसी कोनो के हाथ में मुंह चल जाता है, कोनो के हाथ में पैर चल जाता है।
बताया ये भी जा रहा है कि 130 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से ट्रेन चल रही थी। आप समझ सकते हैं क्या घटना हो सकती
बताएं बताएं, आरा वाला ये सब रोड में तुम 130 के स्पीड से चला सकते हो ट्रेन? साला वहाँ पे हर जगह जगह पे हॉल्ट है, हर जगह जगह पे पशु है वहाँ पे। आए आप आ, मतलब उड़ाते फुराते जा रहे होंगे। ये एक और बात हो कि घूस लेके नौकरी करने वाले लोग जरा साइकिल चलावे नहीं आता ओकरा ट्रेन के स्टेयरिंग दे देता है, तो भाई यही ना होवेगा, यही होगा। अब अब राह चलते आदमी उठेगा दस लाख रुपया घूस देगा, अब भैया हम तो रेलवे के ड्राइवर हो गलियो, हम भैया साइकिल ना चलावे आबो लेकिन ट्रेन चलावे आबो, और चलावे का आबो, उड़ावे आबो।
तो कहने का मतलब कि अनपढ़ लोग को नौकरी हो जाता है।
बस बस यही बात है। घूस पे आज के डेट में जो भ्रष्ट जिसको बोलते हैं ना, डोनेशन, कोची डोनेशन, घूस हो, ये सब घूस दे दे के लोग नौकरी कर रहे हैं, घूस दे के नौकरी ले लेते हैं, और जो मेहनत करते रह जाते हैं ना वो आज तक झक उखाड़ रहे हैं, झक मार रहे हैं यहाँ पे।
अच्छा, सोशल मीडिया पर एक और खबर चल रही है कि पटरी कहीं ना कहीं डैमेज थी जिसकी वजह से ये घटना हुआ है।
ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, हम नहीं मानेंगे। जो रघुनाथपुर जगह है ना उसके आगे ही आरा है।
हम्म।
आप सोच लीजिए कि आरा एक वो जंक्शन है कि वहाँ पे एवरी टाइम कामें चलते रहते हैं, वो सब जगह पे कभी खराब होगा। और एक और बात सुन लीजिए, जो ये अफवाह उड़ा रहे हैं ना, जो भी सुपर फास्ट ट्रेन उधर से गुजरता है ना, तो इन्फॉर्मेशन हो जाता है कि उस रूट में ट्रेन पटरी कैसा है, क्या है। अभी हाल में जब घटना हुआ था वहाँ, तो उसके बाद तो बहुत से रेलवे वालों को समझ में आ गया कि हाँ भाई पटरी देखना है, ये है वो है। ये सब हम मोदी जी को सारा दोष देते हैं और हम कुछ नहीं। जितने लोग मरे हैं, जितने भी लोग वहाँ पे आज जिनका भी आज क्षति हुआ, जिनका हाथ टूटल है, गोड़ टूटल है, आँख फूटल है, सब के सब मोदी जी को दोष दीजिए, क्योंकि नरेंद्र मोदी जी जो है ना हमारे समाज के सबसे बड़े विरोधी है। वो बिहारियों को देखना नहीं चाहते हैं, वो सिर्फ बिहारियों को राम के नाम पे बांटना चाहते हैं, राम के नाम पे दंगा कराना चाहते हैं। कोनो फिल्म का प्रचार करवाना हो तो यह देखो फलानमा मुसलमान ऐसा फिल्म बना दिलको है तो जो जाके ओकरा ही फिल्म के आग लगा दे। तो बस ये भक्ति सागर में लोगों को बांट के काटना चाहते हैं।
अरे मोदी है तो मुमकिन है, तो क्या बोल रहे हैं, क्या नामुमकिन है?
मोदी है तो नामुमकिन है। जय बिहार। बस वही बोले कि की बात हो, मोदी है तो नामुमकिन है।
हम्म हम्म।
गए ना जी बीजेपी, कोनो पार्टी कभी खराब नहीं होता, इतना बता देते हैं।
अरे बीजेपी का गए ना, समाज चोरी तो गए ना।
कोनो पार्टी कभी खराब नहीं होता, पार्टी जो होता है ना, पार्टी हमेशा अच्छा ही करने के लिए बनता है। अब उसमें कुछ लोग खराब आ जाते हैं, जैसे देखिए हमारे सम्राट चौधरी भैया गेलथिन कि ना गेलथिन?
हम्म हम्म गए।
आए गए ना जी, आए
तेजस्वी यादव तो नहीं गए, बताइए। उनको तो जाना चाहिए था।
तेजस्वी यादव ना गेलथिन। अब वो हथिन कि ना हथुन कि कहाँ गेलथिन से गेलिए जाकर पूछ लें उनका से, नहीं ना। तो जो नहीं गए उनके बारे में हम ही नहीं कह सकते हैं, लेकिन हमारे देश के प्रधानमंत्री को एगो टिप्पणी करना चाहिए था, कम से कम ट्वीट करना चाहिए था, कम से कम नहीं तो आके एक बार बाइट देना चाहिए था, बोलना चाहिए था।
नहीं नहीं, ट्विटर पे तो ट्वीट किया है कि बहुत दुखद घटना है, लेकिन वो उनको आना चाहिए था।
कहिया ओखनी है तब बस ओखनी से सब आदमी अपना माए बाप के छोड़ कर ट्विटर देखेगा कि मोदी जी बोलको कि मोदी जी बोलको कि ना।
हाँ हाँ किए थे, ट्वीट किए हुए थे।
मोदी है नामुमकिन है। बिहार के लोग अभी भी अपना दिमाग को ठंडा कर लो।
मतलब कहने का मतलब इस प्रकार की घटनाएं होती रहेगी।
हाँ दम होगी। मोदी के हाथ में अगर ट्रेन हो, प्लेन हो, रिक्शा हो, साइकिल हो, सब हो, तो अब सबसे गिरवे आदमी मर जाए।
कुछ लोग बोल रहे हैं कि चुनावी रंजिश है जिसकी वजह से बार बार जब चुनाव आता है तो इस प्रकार की घटनाएं देखने को मिलती है। जब चुनाव था तो एक बार पुलवामा में हमला हुआ था, याद होगा आपको, चुनावी के टाइम में।
अभी तो होना, अभी शुरू कहाँ हुआ? अरे भैया चुनाव अभी थोड़ी अगला साल हो, अभी तो तू कटाई में, अभी टेलर हो, तू कटाई में तमाम जो वीडियो देख रहे हो ना, जो आज जो चौदह परसेंट आप बीस परसेंट पे उछल रहे हो ना, सब कटा जाओगे अपने में, अपने में।
हम्म टेलर है। हाँ।
अरे महतो तू बोलबे हमरा सामने, हम यादव जी हियो, अरे राजपूत हियो, चिन्हे हमरा सामने मुंह में जूता कौन देबो। ए भैया हम दलित हियो, दलित है तो ऐसे मारबो, लेकिन हमरा से लग के देखाइए तो बतेबो। समीर चौधरी है, दलित हियो, अकेले दलित डरता नहीं है, दलित रेलता है। हम डरे वाला नहीं हो, लड़े वाला ही हो। जकरा जो उखाड़ना उखाड़ लिए। जय बिहार।
तो दोस्तों अभी मेरे साथ एक्टर समीर चौधरी थे, जिन्होंने जो रघुनाथपुर स्टेशन पर जो घटना हुई थी उनके बारे में प्रतिक्रिया दी। उन्होंने कहा कि यह घटना का पूरा का पूरा जिम्मेदार मोदी है। बाकी इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और वीडियो को फेसबुक पेज पर देख रहे हैं फॉलो कीजिएगा, यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।